हेलो गाइज आज मैं बताऊंगी आपके मोज की प्रोफाइल में ट्रेंडी मोजी लगने से क्या फाइदा होती है और जहां और जब आपके प्रोफाइल पर ट्रेंडी मोजी लग कर रिमूब हो जाती है तो आपको क्या-क्या नुकसान होती है ये भी मैं आपको इस वीडिय तो बनाती हूँ आप लोगों के लिए बट आप लोग दिल से सपोर्ट नहीं करते और मैं डिमोटिवेट हो जाती हूँ फिर मन नहीं करता वीडियो बनाने की तो गाइस हेल्पी तो अब वीडियो स्टार्ट करती हूँ बहुत बखवास हो गई तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं आपके मोज प्रोफाइल पर टेंडी मोजी लग जाती है तो आपको क्या क्या फाइदे होगी तो guys सबसे पहले बात करते हैं trendy emoji लगती कैसे है trendy emoji लाने के लिए आप लोगों को करने क्या क्या है ये जाल लीजी उसके बाद मैं बात करूंगे trendy emoji लगने के फाइदे तो अब चलते हैं अपने emoji के अंदर उसके बाद आपको नीचे search की आइकोन दिख रही होगी आपको उस पर क्लिक करनी है तो आप देख सकते हो कि आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगी trending hashtag पर तो guys इसी trending hashtag पर आपको वीडियो बनानी है तो guys आपको स्टेप तीन से चार दिन के अंदर आपको trendy emoji मिल जाएगी अब बात करते हैं trendy emoji लगने से फाइदे तो guys trendy emoji लगने के बाद आपके वीडियो का वीडियो बहुत जादा बढ़ने के चांस होती है और आपका flowers भी बहुत जल्दी जल्दी बढ़ जाती है जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा कितना जादा बढ़ गया है व्यूज और मैं लाइक भी बहुत जादा जादा तो अब बात करते हैं trendy emoji लगकर हट जाती है तो आपको क्या-क्या नुक्सान होती है उससे पहले ही आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किये हैं तो प्लीज लाइक कर ले तो गाइज अब बात करते हैं नुक्सान की तो trendy emoji हटने के बाद आपका flowers बहुत धीरे धीरे बढ़ती है और वीडियो पर लाइक भी बहुत कम हो जाती है और वीडियो भी आपका उतना जितना पहले trendy emoji लगता था तो आता था वीडियो उतना नहीं आता अब बात करते हैं यह trendy emoji हटती कैसे है तो गाइज अगर आप वीडियो trending hashtag पर 7 दिन अगर वीडियो नहीं बनाते हैं तो आपके profile से trending emoji हट जाती है अगर आप 7 दिन में एक video भी trending hashtag पर वीडियो बना देते हैं तो आपके profile से trending emoji नहीं हटेगी गाइज उमीद करती हूँ मैं उमीद करती हूँ आप लोगों को मैं अच्छे से समझा दी होगी तो गाइज आज के लिए इतना ही तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में